तो आज ये वीडियो हम बना रहे हैं जो हम न्यू वर्कआउट प्लान शुरू करने वाले हैं, old school body building workout plan, जो कि मैंने आर्नोल्ड, फ्रैंक जेन जैसे बेस्ट बॉडी बिल्डर से इंस्पायर होकर बनाया है। क्योंकि मेरे को उनकी बॉडी काफ़ी अच्छी लगती थी। आजकल की जो न्यू बॉडी बिल्डर्स हैं मेरे को इतने अपीलिंग नहीं लगते, लेकिन वो काफ़ी अपीलिंग और हार्ड वर्किंग बॉडी बिल्डर्स थे, तो मैं उनका काफ़ी ज़्यादा फ़ैन हूँ। तो उनसे इंस्पायर होकर मैंने ये वर्कआउट प्लान बनाया था। तो ये अब मैं फॉलो करने वाला हूँ, तो ये मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। तो इस वीडियो में आज मैं बताऊँगा कि हम क्या-क्या लगाएंगे और क्या Supplement Stack रहेगा हमारा। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। मैं हूं आपका Personal Trainer, नाम है Navjot Singh. Welcome to your PT channel. तो जैसे कि मैंने बताया आपको कि हमारा अब जो न्यू वर्कआउट प्लान मैं शुरू करने वाला हूँ, old school body building workout plan, इसमें हम छः दिन ट्रेनिंग करेंगे। दिन के छः दिन हमारी ट्रेनिंग होगी। मंडे को होगा हमारा chest and back day, Tuesday को होगा हमारा shoulder, tricep and biceps, Wednesday को होगी हमारी लेग्स, देन सारा रिपीट। थर्सडे को again chest and back, Friday को shoulder, tricep and arms, and again Saturday को लेग्स, एंड संडे हमारा होगा रेस्ट। पूरी प्रॉपर रेस्ट लेनी है हमने, तब हमने कोई भी हार्ड एक्टिविटी नहीं करनी, मसल्स को रिकवर होने के लिए टाइम देना है। तो ये रहेगा हमारा uh, पूरा वीक का प्लान। और हर वीक जैसे मंडे और थर्सडे को हमारी चेस्ट एंड बैक है और चेस्ट एंड बैक है, तो इसमें हमारी एक्सरसाइज सेम नहीं होंगी, हमारी डिफरेंट होंगी। जब हम वर्कआउट प्लान मेरा आएगा, आप देखोगे तो आपको पता चलेगा। देखने में ये काफ़ी सिंपल वर्कआउट प्लान है, लेकिन आप जब परफॉर्म करोगे तो आपको काफ़ी मज़ा भी आएगा और आपको रिजल्ट भी दिखेंगे, अगर साथ में आप एक अच्छा प्रॉपर डाइट प्लान फॉलो करोगे तो। डाइट प्लान अगर मेरे को से आपने जानना है तो डाइट प्लान के लिए मैंने आपको बताया हुआ है कि मेरे को एक हज़ार सब्सक्राइबर दो, उसके बाद मेरे अच्छे अच्छे डाइट प्लान भी आएंगे। तब तक के लिए आप मेरे वर्कआउट प्लान से एंजॉय करें। तो अब मैं शेयर करता हूँ आपके साथ कि मेरा Supplement Stack क्या रहेगा इस होल वर्कआउट प्लान में। ये वर्कआउट प्लान मैं अप्रॉक्स दो महीने तक फॉलो करूँगा, तो उसमें मेरा diet plan, sorry supplement plan क्या रहेगा तो वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो जो सबसे मेन चीज़ है जो हमें वर्कआउट प्लान में फॉलो करनी है वो है आ, ये वे Protein. तो मैं ये रूल वन की वे Protein यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी अच्छी वे Protein है। जैसे अगर आपका बजट थोड़ा टाइट है और आप अच्छी क्वालिटी की Protein देख रहे हो कि कोई मिल जाए तो try this, this is the best. लेकिन अगर आपका बजट का कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप हाई क्वालिटी की Protein भी ले सकते हैं। काफ़ी ये एक ब्लेंड Protein है, ये प्योर आइसोलेट नहीं है, लेकिन इसकी डाइजेस्टिबिलिटी, इसकी क्वालिटी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है और मैं इस ब्रांड का फ़ैन हो गया हूँ। बहुत अच्छे सप्लीमेंट्स निकाले हैं इन्होंने, तो काफ़ी अच्छी Protein है, आप इसको लेके देखें।
बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इसका। लेकिन अगर आप ज़्यादा पैसे खर्च सकते हैं तो आप अच्छा ब्रांड ही लें, कोई ऊपर का ब्रांड ही ले लें, जैसे डायमेटाइज हो गया, आइसोप्योर हो गया, ये ब्रांड्स काफ़ी अच्छे हैं। द Protein Protein वर्क्स हो गया, तो मसल फार्म हो गया, मसल टैग, काफ़ी हैं। तो कोई भी एक अच्छा जेन्युइन ब्रांड लें आप, वो आपको अच्छे से रिजल्ट देगा। और बस यही है, Protein है ये पहला हमारा सप्लीमेंट। और जो हमारा दूसरा सप्लीमेंट है वो है ये क्रिएटिन। तो क्रिएटिन भी मैं रूल वन की यूज़ कर रहा हूँ। जैसे मैंने बताया कि काफ़ी अच्छा ब्रांड है ये और सप्लीमेंट भी काफ़ी इसके बजट में है। तो क्रिएटिन भी मैं रूल वन की यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छी क्रिएटिन है। तो मैं लूँगा तकरीबन तीन ग्राम, आ, मैं पोस्ट वर्कआउट में अपने Protein में ही मिक्स करके तीन ग्राम क्रिएटिन लूँगा। क्योंकि मैं लो कैलोरी में रहने वाला हूँ अब, तो मेरी पावर कम हो जाएगी, काफ़ी कम हो जाएगी मेरी पावर, क्योंकि अब मैं इस प्लान में लो कैलोरी में रहूँगा, क्योंकि मेरे को अपनी फ़ैट को बर्न करना है, तो उसके लिए मेरे को लो कैलोरी में आना ही पड़ेगा। तो जो कि मेरे को अच्छा नहीं लगता, लेकिन फिर भी टू श्रेडिंग श्रेड बॉडी आपके लिए बनानी है तो उसके लिए मेरे को लो कैलोरी में आना पड़ेगा। तो उसमें मेरी पावर इफेक्ट होगी थोड़ी, आ, मेरी स्ट्रेंथ कम होगी, तो उसके लिए मैं क्रिएटिन ऐड कर रहा हूँ। तीन ग्राम क्रिएटिन काफ़ी है मेरे लिए, मैं उसको Protein में मिक्स करके आफ्टर वर्कआउट लूँगा। तो ये तो हो गए हमारे दो सप्लीमेंट्स। और जो मेरा तीसरा और फाइनल सप्लीमेंट है, जो कि मेरा काफ़ी फेवरेट है, वो है ये अमीनो एनर्जी। तो ये अमीनो एनर्जी काफ़ी अच्छा सप्लीमेंट है। इसको आप as a pre workout use कर सकते हैं, आप as a B C A use कर सकते हैं, आप as a E A use कर सकते हैं। इसमें सारे ही अमीनो एसिड्स हैं, तो काफ़ी अच्छा सप्लीमेंट है ये। कैफ़ीन भी इसमें काफ़ी कम है, एक सौ साठ एम जी कैफ़ीन है इसमें, जो कि टॉलरेबल है और सेफ़ है एकदम, ना कि जो गार्बेज प्री वर्कआउट्स आते हैं मार्केट में, जैसे कि नाम नहीं ले सकता मैं, ढाई सौ एम जी कैफ़ीन है उनमें, तीन सौ एम जी कैफ़ीन है, जो कि है मेरे ख्याल से तो एकदम अगर आप दो तीन स्कूप उसके ले लोगे तो आप मर सकते हो। उन्होंने लिखा भी होता है कि please don't take one scoop, एक स्कूप से ज़्यादा, लेकिन uh, लोग कहाँ मानते हैं। तो आप इसको ट्राई करें। uh, अगर आप कैफ़ीन एडिक्ट नहीं है, अगर आपको कैफ़ीन की ज़रूरत नहीं पड़ती ज़्यादा वर्कआउट अच्छे से करने के लिए, तो आप ये प्री वर्कआउट मैं हार्डली रिकमेंड करूँगा, यूज़ करके देखें। अगर आप थोड़ा इससे हार्ड चाहते हैं तो इससे हार्ड एक है कि सी फोर, सी फोर ले लें, या सी फोर लें या अमीनो एनर्जी। इसके अलावा मैं इतना बड़ा प्री वर्कआउट्स का फ़ैन नहीं हूँ कि मैं ज़्यादा प्री वर्कआउट्स यूज़ करता हूँ। और ये एज ए मैं प्री वर्कआउट नहीं ले रहा, मैं इसमें ई ए एस हैं तो इसलिए मैं ले रहा हूँ। इसमें सारे ही अमीनो एसिड्स हैं।
जो एक बेसिक बीसी है उसमें सिर्फ तीन ही अमीनो एसिड होते हैं, जैसे आइसोलूसिन, लूसिन और वैलिन, लेकिन इसमें सारे अमीनो एसिड्स हैं, तो ये काफ़ी अच्छा सप्लीमेंट है। तो मैंने मेन इसको रिकवरी के लिए लिया हुआ है। तो ये है मेरा Supplement Stack, पूरे जो दो महीने चलेगा। आ, ये भी मेरे इसके दो डब्बे लग जाएंगे, क्रिएटिन मेरी चल जाएगी और Protein के भी मेरे दो तीन डब्बे लग जाएंगे, क्योंकि Protein के भी मैं दो स्कूप्स लेने वाला हूँ, जिससे तकरीबन मेरा पचास ग्राम Protein पूरा हो जाएगा। आ, तो मैं लेने कैसे वाला हूँ, अमीनो एनर्जी को मैं इंट्रा वर्कआउट लूँगा, इसको मैं इंट्रा वर्कआउट लूँगा, जैसे वर्कआउट करते करते साथ में सिप सिप पीऊँगा इसको। और क्रिएटिन मैं आफ्टर वर्कआउट एक, एक स्कूप Protein में लूँगा तीन ग्राम क्रिएटिन, और एक Protein का स्कूप मैं सुबह लूँगा, मेरी स्मूदी होती है काफ़ी स्पेशल, उसमें डालता हूँ मैं, तो वो उसकी रेसिपी भी शेयर करूँगा जल्दी ही जब आप मेरे एक, एक हज़ार सब्सक्राइबर करा दोगे तो उसमें मैं एक स्कूप डालूँगा। तो उसमें तकरीबन मैं सुबह ही fifty sixty gram of protein ले लेता हूँ। तो ये मेरा सारा डाइट प्लान रहेगा, ये मेरे सप्लीमेंट्स की सर्विंग्स रहेगी। और इसके अलावा आप बहुत जितना मर्जी खर्च करो कम है, लेकिन ये एक बेसिक सप्लीमेंट है और ये एक Budgeted प्लान है। इसके अलावा आपको जो भी यूज़ करोगे वो जस्ट एज अ लग्जरी होगा, वो नेसेसरी नहीं है। एज ए लग्जरी आप जो मर्जी ऐड करें, जितना पैसा है आपके पास आप खर्च कर सकते हैं, लेकिन इस तीन सप्लीमेंट्स के अलावा कोई और सप्लीमेंट आप ऐड करोगे तो वो इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं डालने वाला। तो ये मेरा Supplement Stack है और मैंने अपने वर्कआउट प्लान के बारे में भी आपको एक अच्छी सी इंट्रोडक्शन दे दी है। तो अब हम नेक्स्ट वीक से फॉलो करेंगे वो वर्कआउट प्लान। मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ आपके सामने वो नया वर्कआउट प्लान लाने के लिए, तो बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि वीडियोस इसी चैनल पे आने वाली हैं अच्छे अच्छे वर्कआउट प्लान्स की। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही, तब तक के लिए ओके बाय, टेक केयर।